राजकोट में भारत और वेसंडीज के बीच पहला टेस्ट में चल रहा है और प्रित्वी शौ ने अपने डेबू टेस्ट में शांदार जानदार जबर्दर शटक लगा दिया यहीने प्रित्वी शौ ने बिल्कुल विरिंदर सहवाक के अंदाज में तापर तोड़ बले बाजी की और अपने डेबू टेस्ट की पहली ही पारी में श्रतक ठोक दिया भारत के लिए पारी की शुरुआत करने वाले प्रित्वी शौ ने अपने इरादे शुरू में ही जाहिर कर दिये थे जब वो राहुल के आउट होने के बाद भी दबाव में नहीं आये और तीसरे ही ओवर में तीन दंदनाते वे चौके जड़ दिये इसके बाद भी प्रित्वी शौ कहां थमने वाले थे इंडीज के कप्तान ने अपने स्मिनर देवेंदर बिशु को जल्दी बॉलिंग में लगा दिया तो प्रित्वी शौ ने बिशु की भी जम कर खबर ली और बिशु की गेंदों पर भी लगादार चौके मार दिये प्रित्वी रे अपने डेबू टेस्ट में सिर्फ 56 बॉल पर अर्दशु ठोक दिया और उसके बाद भी अपने खास अंदाज में बल्ले बाजी जारी रखी प्रित्वी शौ लंच तक 75 रन बना चुके थे प्रित्वी की ताबर दोड बल्ले बाजी का आलम ये था कि 50 रन के लिए 56 बॉल खेली तो अगले 50 रन सिर्फ 42 बॉल बना दिये और 99 बॉल पर अपने पहले टेस्ट की पहली पारी में शानदार शटक ठोक दिया प्रित्वी की शौक पर पूरा ड्रसिंग रोम जुमठा, कप्तान विराड कोली के साथ साथ, उपकप्तान अजिंक के रहाने के साथ, पूरा स्टाफ पृत्वी शौक को स्टेंडिंग ओवेशन देखता हुए धिगा वहीं पृत्वी के रिकॉर्ड्स की बात करें तो पृत्वी अपने पहले टेस्ट में शतक लगाने वाले दुनिया के 106 खिलाडी जबकि भारत के पंद्रवे खिलाडी बन गे भारत के लिए सबसे कम उमर में टेस्ट शतक लगाने वाले भी वो दूसरे बल्लेबास बन गे इनसे पहले 1990 में महान सचिन तेंदलुकर ने 17 साल की उमर में शतक लगाया था दुनिया के तीसरे ऐसे बल्ले-बाज में पृत्वी बन गे जिन्हों आ पने पहले टेस्ट में सबसे कम उमर में शतक लगाया था पहले टेस्ट की पहली पारी में रिकॉर्डों की जड़ी लगा दी साधी साथ अपने बल्लेबाजी से ना सिर्व भारत बल्कि पूरी दुनिया को अपना दिवाना बना दिया और अस्ट्रेलिया में तो अभी से कृती शौक के चर्चे शुरू हो गए है फ्लेम मीडे रिप कृता है आप एंग्या को अपना दिए लगाप टीए यहां तो अबाद के समय को गए है बंद जोल्य साथ को अपनाना देवाना देवा ना आंपता आप वारत को गए है वांग।